नमस्कार साथियों, मैं अध्यापक cp Singh GYANDEEP EDUCATION पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा शिक्षा विभाग में वर्तमान में कुल कितने पद खाली हैं, 1st grade, 2nd grade और रीट भर्ती कब तक आ सकती है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर बताई जाएगी। यदि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथियों, शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने झालावाड़ प्रवास के दौरान बड़ी बात कही है कि हम 3 साल में शिक्षा विभाग में एक भी पद है खाली नहीं रखेंगे। यदि उनकी बात ये सच होती है तो साथियों, शिक्षा विभाग में जो वर्तमान में जो 1,25,000 पद जो खाली चल रहे हैं उनको भरने के लिए जल्दी उसकी कार्रवाई शुरू हो जाएगी। साथियों, वर्तमान में एक तो डीपीएससी की प्रक्रिया और दूसरी चल रही है जो 37,000 जो थर्ड ग्रेड के शिक्षक है वो अधिशेष चल रहे हैं, उनके समायोजन की प्रक्रिया है वो विचाराधीन है। पहले उसके आदेश निकले थे कि इसके समायोजन किया जाएगा जल्द, लेकिन अब वो आदेश स्थगित हो गए हैं और मतलब उम्मीद है कि जल्द उनके समायोजन होंगे। उसके बाद में जितने भी पद खाली हैं वर्तमान में वो खाली पद है उनकी वापस सूचना मंगाई जाएगी। और वर्तमान में देखें तो साथियों, फर्स्ट ग्रेड के सत्रह हजार दो सौ पिचासी पद खाली बताए जा रहे हैं। कितने साथियों? सत्रह हजार दो सौ पिचासी पद खाली बताए जा रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि भर्ती तो आएगी। उसके बाद में सेकंड ग्रेड, सेकंड ग्रेड के पद बताए जा रहे हैं पच्चीस हजार दो सौ दो पद है वो खाली चल रहे हैं साथियों सेकंड ग्रेड के, यानी पच्चीस हजार के आसपास सेकंड ग्रेड के पद खाली चल रहे हैं। और उसके बाद में अध्यापक यानी थर्ड ग्रेड टीचर के बोले तो इसके भी पच्चीस हजार साथियों पद खाली चल रहे हैं। यानी उसके बाद में कंप्यूटर अनुदेशक के, प्रिंसिपल के, वॉइस प्रिंसिपल के, कुल मिलाकर शिक्षा विभाग में वर्तमान में एक लाख पच्चीस हजार पद खाली चल रहे हैं। साथियों, यदि शिक्षा मंत्री की बात साबित होती है तो तीन साल के अंदर सभी पद है साथियों वो भरे जाएंगे। अब हम बात करते हैं सेकंड ग्रेड भर्ती कब तक आ सकती है। साथियों, सेकंड ग्रेड में जो डीपीसी की प्रक्रिया चल रही है वो डीपीसी की प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद में साथियों फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और रीट भर्ती आएगी। साथियों, सबसे पहले फर्स्ट ग्रेड भर्ती आने की साथियों संभावना जताई जा रही है। विधानसभा उपचुनाव से पहले फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों ही भर्तियां आपको देखने को मिल सकती हैं और रीट भी साथियों बड़े पदों पर भर्ती आ सकती है।
और सबसे ज़्यादा तो सेकंड ग्रेड और रीट के हैं साथियों, ये भर्ती आएगी। आप अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए साथियों, भर्तियां बहुत ही जल्द आने वाली हैं। और मेरा तो मानना है कि जुलाई 2025 तक इसके एग्जाम भी हो सकते हैं साथियों। कब? जुलाई 2025 तक इसके एग्जाम हो सकते हैं। तो आप निरंतर साथियों पढ़ाई करते रहिए, पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। आप जितना पढ़ाई को कंटिन्यू रखेंगे तो आपका जो जो बेसिक लेवल है बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा और पेपर को बहुत ही आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे और जिसमें आपका सिलेक्शन सुनिश्चित हो सकता है साथियों। इसलिए पढ़ते रहिए, भर्तियां आएगी, फर्स्ट ग्रेड की भी आएगी, रीट की भी आएगी और सेकंड ग्रेड के भी आएगी। लेकिन जो अभी प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, डीपीसी की है, उसके बाद में शिक्षकों का जो समायोजन है, ये प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद में साथियों बड़े पदों पर साथियों भर्तियां आएगी। आप तैयारी करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।